नमस्कार आप देख रहे हैं नियूज 18 आज हम मुझूद हैं बिदीशा में और आज हम आपको मिलवाने वाले हैं पांच इंटरनेशनल खेलने वाले अतुल जाट से तो सर आपका स्वागत है थेंक्यू आपके चैनल का और आपने हमारे कलब के लिए इतना सोचा इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद मेरा नाम है अतुल जाट और मैं पांच अंतर राश्टिये इस तर पर भारत का प्रतिने देत्यों कर चुका हूँ कई राश्टिये परतियुकताओं में भाग लिया है और मद्यप्रदेश सासन द्वारा एकलव एवर्ड और विक्रम एवर्ड से सम्माने थें और अपना बल्लभवन मंत्राले में मेरे को जॉब मिली है गवर्मेंट जो कि मैं वहाँ अभी पदस्त हूँ आपकी जन्नी कैसे रही आपने विदीसा से इंटरनेशनल लेवल तक कैसे मतलब क्या क्या फेस किया और किन किन परेसानियों को आप सामना किया और मतलब बैसे तो देखा जाता है कि विदीसा में बहुत से लोग हैं जो मतलब इतने लेवल तक जाते नहीं तो ये गेम आप फर्स्ट क्लास ही समझी है तब मैं जाके जॉइन किया फिर थोड़ा सा मेरे को गेम के बारे में मालूम पड़ा जूडो से स्टार्ट किया था मैंने फिर धीरे धीरे में ताइकॉंडो में इंट्रिडूस हुआ फिर लगबक किसी को इतना नॉलेज नहीं था ताइकॉंडो क में गए इस्टेट लेविल गए नैशनल लेविल गए जैसे 2001 में मेरा गोल्ड आया तो फिर मैं उसके बाद साई में कैम्प लगा था बैंककॉक का उसमें गया तो वहां पर मास्टर कीम थे उन्होंने ट्रेनिंग कराई फिर वो ट्रेनिंग जब लेके आया वो बारी किया मैं सीख के आया ताइकॉंडो की फिर उस पे अपना काम किया फिर काम करके जैसे ही मैं उसके उपर और आगे बढ़ने लगा तो मेरा 2004 में एकलव एवर्ड मिला मेरे को तो कजाकिस्तान मेरा पहला इंटरनेशनल था जिसमें इंडिया को में रिप्रिजेंट किया था फिर परफरमेंस अटक गया था तो मैं यहां से निकल के बैंगलोर्स आई गया बैंगलोर साई में मेरे गुरू थे गौतम सर गौतम विर्दी तो वो काफी मतलब इंडिया में भूत अच्छे गुरूं मेंस नहीं आएगा आगे जाओ, तो ऐसे बारी कियों से उनने चेंज आगे जो गईा, तो ऐसे बारी कियों से उनने चेंज गाए, फिर गाए उसका टीटमेंट नहीं कराएँगे, तो वो खेल didn't act, कोशिश करा कि नेचरल जो है उसी में खेलनााSo Reddit. फिर मैं continue खेलतरा खेलतरा फिर 2011 में लगबग मेरा gold medal उदर आया नेपाल में काट मंडू में तो वहाँ पर mount Everest करके है जो काफी अच्छा टूनामेंट है उसमें मेरा इंडिया की तरफ से gold आया फिर उसके दोजार 14 में common wealth का selection हुआ 2011 में भी common wealth खेला था उसमें मैं quarter final हार गया था फिर 2014 मेरा common wealth में selection हुआ पर उसमें पैसे मांग रहे थे तो मैंने मना कर दिया कि मैं नहीं दे सकता और फिर मैं नहीं खेला फिर उसके बाद 2014 में फिर मेरी मदर को थोड़ा cancer हो गया और उनसे मेरा बहुत दिल्ली attachment था तो फिर म मैं थोड़ा खेला फिर मेरे को अच्छा नहीं लगा तो फिर मैं आया इसमें referee ship की field में और फिर मैंने किलब खोला 2019 में फिर मैंने सोचा जो हमारे मौले में गरीब बच्चे हैं जो गलत लाइन में चले जाते हैं जिनको घर से support नहीं है या फिर आर्थी किस्तिती से कम जो अबी बच्चे कम आ रहा हैं लेकिन ठीक है जो बच्चे आ रहा है मैं उनी पर work कर रहा हूं जैसे हमारे अब राट है वो जूनियर सर्विसेस में सेलेक्ट हो गया मोहित का भी selection हो गया अभी हम उसका call letter का wait कर रहे हैं और दो बच्चे हमारे अगनीवीर में जैसे सांची स सीखने आते थे तीन-चार बच्चे हमारे डेली अपडाउन करते थे उन назыв अगरी में से सीलैक्ट हो गए तो हमने इस साल कम से कम चार बच्चे services में सीलैक्ट किये तो उनका भविश्य बना Dash लिए तो उनके parents को और अडोस-पडोस में सब यही बोलेंगे एक दिन कि वो किलब ज्यादा बेटर है वहाँ पर जाने से हमारे बच्चों का भविश्य बन गया तो अभी मेरा मोटिफ यही है कि आगे चलके मैं बच्चों को और ट्रेनिंग कराऊं और ताइकॉंडो जितना हो सके मैं ताइकॉंडो में उनका फ्यूचर हो है और मेरा कोई उससे उद्देश नहीं है अभी तक जो आपने प्रोब्लम फेस की है तो आप उन बच्चों को क्या देंगे सजेशन की उन बच्चों को आप आप जैसी प्रोब्लम सामना नहीं करना पड़े एक्चुली क्या है मैंने आर्थिक स्थिति से भी बहुत फे कि ऊसी भी आर्थिक हो या फिर ट्रेणिंग हो टेकनिकल हो या बाहर से किसी की कोई सपोर्ट चाहिए या बाहर ट्रेणिंग चाहिए तो मैं उस चीज में उन लोगों को कभी कमी नहीं आने दूंगा तो मेरा मोटिव वही है जो मैंने फेस किया है कि इदर जा रहा है ट्रेनिंग करने ओधर जा रहा है भाग रहा है या फिर कहीं से पैसे नहीं है तो कोई senior हमें दे रहा है कोई coaches खीच रहा है पुल कर रहा है लेक पुल कर रहा है कि नहीं जाना है यह सब फेस नहीं करना प्रइश जितने हैं मेरे पास उने सिर्फ उनका मॉटिव यही रहेगा ट्रेनिंग करो और हमें इंटरनेशनल खेलना है और वो रास्ता मेरे को पता है तो मैं उसी रास्ते पर ले जाऊंगा क्योंकि मैंने किताबों में भी पढ़ा और जो मॉटिवेट स्पीच है उनमें भ बार में दे सकता हूं तो मैं वो पूरा ग्यान उने दूँगा ताकि वो जितना आगे बढ़ सके वो बढ़ सके तो अभी आपका क्या तैयारी चल रही आने वाले बच्चेंगों को लेकर अभी हमारा मोटिफ था वर्ल्ड चेंपिंशिप और एशियन चेंपिंशिप का सेले मैं जा सकता ठीक है आगे जब भी टूनामैंट होगा तो हमारी प्रैक्टेस वहिए वह ईह कि जो भी चीज होगी उसके लिए हम रेडी हैं यह नहीं के अभी टूनामेंट नहीं तो घरपर जाकर सो जाए। बच्चे कर रहे हैं और कोई भी टूर्णमेंट कभी भी हो बच्चे हमारे रेडी रहे हैं दिसा के अलावा भी आप मतलब जैसे अभी तो एक एडमी इसके अलावा आप कहां पर एक एडमी खोलेंगे पहले तो मेरा मोटिव यही है के ताइकॉंडो में जो डिस्टीप्यूट चल रह है फिर कोई मतलब नहीं है या नैशनल ले गए नैशनल का सैटिफिकेट कहीं नहीं लग रहा बच्चों को कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा जॉब में नहीं लग रहा तो कोई मतलब नहीं है तो मेरा मोटिव वही है कि पहले वो सब खतम हो फिर जहां से वैलेड हो जो अच्छा खेलते हैं तो मेरे साब से ना ही किसी की आर्थिक सपोर्ट की जरूरत पढ़ती है ना किसी फैडरेशन की क्योंकि हमारी सरकार ने अल्रडी बहुत सी योजनाएं आदेश जारी करें कि जिससे उन्हें बहुत पैसा मिलता है आगे बढ़ने की तरक्की के लिए किसी के सपोर्ट की वो खुदी अपने इस तर पर बढ़ सकते हैं